मैंने पहले ही कहा था और कई बार कहा था कि आपका ये जो भाई है Robin Minz से रिलेटेड तमाम खबर जो है आप तक पहुंचाएगा। और मैं ये बार बार कह रहा था कि कामयाबी उसके हिस्से है और उसकी कामयाबी उसकी कहानी में लिखी हुई है। और ये देखिए, एक लड़का जो आईपीएल खेल नहीं पाया करोड़ों में बिकने के बावजूद, हालात के वजह से या जो कुछ भी रीज़न रहे हों, उसके मेडिकल रीज़न रहे हों, लेकिन उसकी मेहनत उन तमाम चीज़ों के बाद जारी थी और उसका फल जो है, उस कर्मों का फल Robin Minz को मिल गया है। Ranji Team में उनका jharkhandranjiteam में जो है, आप जब भी बोर्ड देखेंगे, JSCA जब भी टाइप करेंगे तो JSCA की टीम में, झारखंड क्रिकेट टीम के Ranji Team में जब भी जिक्र होगा तो रन-, Robin Minz का जिक्र जरूर अब होगा। तीन नए प्लेयर आए हैं, उसमें एक Robin Minz भी हैं और कयास लगाए जा रहे थे कि Robin Minz को लेकर कि टूर्नामेंट वो ज़बरदस्त खेलेंगे। बिल्कुल ऐसा ही हुआ है। आईपीएल के पास जब वो आईपीएल में उनका Selection हुआ था Robin Minz का, वो बार-बार कह रहे थे कि ब्लू टोपी उनकी पहनना जो है वो हमेशा से उनका एक सपना है और उस सपने का जो पहला कदम होता है, जहां से चूमा जाता है उस सपने को, वो रणजी है। उसमें Robin Minz का जो है Selection हो गया है। और जब भी आप jamshedpur में अगर हैं तो किन्नन स्टेडियम है, वहां अगर जाते हैं तो देखिएगा, अभी तो एक इनिंग वो खेल चुके हैं, आ, विकेट कीपर तौर के आ, और बल्लेबाज के तौर पर पहला इनिंग खत्म हो चुका है और इस सेकेंड इनिंग चल रहा है चंडीगढ़ का। चंडीगढ़, आ, उसके खिलाफ खेल रही है झारखंड के साथ। और पहली बैटिंग करते हुए जब झारखंड के टीम से Robin Minz उतरे तो मैदान में झारखंड की और उस गुमला की गूंज सुनाई दी, झारखंड के रांची की उस गूंज सुनाई दी कि एक लड़का, ट्राइबल लड़का किस तरह से मेहनत, अपने मेहनत के बल पर झारखंड के Ranji Team में लोहा मनवाया है। चौदह गेंद खेले Robin Minz ने और ये देखिए चौदह गेंद में सबसे बड़ी बात है कि वो एज it is अपने स्टाइल में ही खेले। उसने तीन चौके मारे, उसने कोई सिंगल नहीं। चौदह गेंद में बारह Run बनाए Robin Minz ने। हालांकि ये देखिए पहला मुकाबला है, लेकिन अपने पहले मुकाबले में ही Robin Minz ने ये क्लियर कर दिया है कि वो उनका जो स्टाइल है, हिटिंग स्टाइल है, उससे वो समझौता नहीं करने वाले हैं। तो आप जब भी Robin Minz के लिए सबसे बड़ी खबर है, और कई बार मुझसे ये कमेंट के ज़रिए उनके फैंस ये अपील कर रहे थे, रिक्वेस्ट कर रहे थे कि Robin Minz से रिलेटेड जो भी खबर है प्लीज़ आप शेयर कीजिए। चूँकि चुनावी व्यस्तता थी मेरे पास भी, लिहाजा मैंने खबर मेरे पास थी Robin Minz से रिलेटेड, लेकिन मैं एक वक्त ढूंढ रहा था उनको बताने के लिए, उनके बारे में बताने के लिए। और जब भी आप स्कोर कोड स्कोर बोर्ड पे जाइए, Robin Minz के बारे में खोजिए, तलाशिए, तो jamshedpur में अभी वो मैच खेल रहे हैं Jharkhand Ranji Team से विकेट कीपर बल्लेबाज के तौर पर। और एक इनिंग पूरी टीम खेल चुकी है झारखंड की, और झारखंड के स्कोर कार्ड का अब जो है वो पीछा कर रही है चंडीगढ़ की टीम बत्तीस Run पे। चूँकि ये सत्ताईस तारीख से टूर्नामेंट शुरू ही हुआ है और ये चलेगा अभी उनतीस तक टूर्नामेंट चलेगा। लिहाजा क्या है, बारिश के वजह से जो अभी दाना तूफान था उड़ीसा वाला, उसके वजह से कोई दिक्कतें भी आई, लेकिन उन तमाम बदलते मौसम में भी Robin Minz के बल्ले से आग निकली। बैक टू बैक जो है तीन चौके लगाए Robin Minz ने। सबसे अच्छी बात यही है। और मैं जेन्युइनली बहुत खुश हूँ उस इंसान के लिए, बहुत मेहनत की है उसने। जल्दी उसके बारे में एक और वीडियो बनाऊंगा। अभी फ़िलहाल स्कोर कोड, स्कोर बोर्ड पे और उसके Ranji Team में Selection का जश्न मनाइए, पार्टी शार्टी कीजिए। अगर Robin Minz के फ़ैन हैं और Robin Minz को चाहते हैं और कुछ पार्टी का हिस्सा होगा तो मुझे भी भेजिए, और एटलीस्ट सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि ताकि मैं और कोशिश करूँगा उनके बारे में वीडियो बनाने की। फ़िलहाल अगली कड़ी में एक और वीडियो Robin Minz से रिलेटेड होगी, ये पक्का प्रॉमिस रहा मेरा। फ़िलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।